हाय दोस्तों, Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach and real estate developer, motivation speaker. Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत। और जो आज का टॉपिक है, ये कल मैं कोई वीडियो सुन रहा था, किसी कलाकार जो कॉमेडियन कलाकार थे दो, उनकी इंटरव्यू में वो बता रहे हैं कि हम यदि हमें जॉब मिल जाए तो हम सेट हो जाएंगे। मतलब कॉमेडी कलाकार एजुकेटेड है, काफ़ी एजुकेटेड है, एमए मास्टर्स वगैरह किए हुए उन्होंने। तो वो कहते हैं जी यदि हमें जॉब मिल जाए तो हम अपनी लाइफ में सेट हो जाएंगे। क्या हम वाकई अपनी लाइफ में जॉब के साथ सेट हो जाते हैं? ये यही आज की वीडियो का टॉपिक है, जॉब के बाद लाइफ सेट हो जाना। क्या सच लगता है आपको कि आपकी लाइफ सेट हो जाएगी? जितने लोग आपके आसपास में नौकरी कर रहे हैं, चाहे सरकारी है चाहे प्राइवेट है, आप उनके साथ जाके बात करके तो देखो कि क्या वो सेट है, कैसे सेट हो सकती हैं। क्योंकि जो जॉब है, जॉब का मतलब है just obey boss. Just obey boss का मतलब आपने हाँ यस सर और no no sir, yes sir no sir, yes sir no sir, इसके बिना आपका कोई जो आपकी एग्जिस्टेंस है, आपकी जो व्यक्तित्व है, आपकी जो होंद है, Punjabi में होंद शब्द बोलते हैं, तो उस वो कायम ही नहीं रहती। आपका जो बॉस है जितना मर्जी उसका मेंटल लेवल आपसे नीचे हो, वो आपको अपने तरीके से अपनी उंगली पर नचाता है। सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूँ कि यदि आप जॉब के बारे में सोच रहे हो कि जॉब के ऊपर आप सेट हो जाओगे, जॉब मिलने के बाद आप सेट हो जाओगे, तो ये जो मैंने डाटा लिखा है, डाटा इनकम लिखी है, एक नोशनल है। ये नोशनल मतलब हमने ये निकाल के दिखी है, ये पक्की नहीं है, मतलब ये प्लस माइनस थोड़ी बहुत ही हो सकती है। ये 1940 में 10 रुपये जो मिलते थे एक क्लर्क को या फौजी को, पटवारी को, ये 1940 में ये 10 रुपये उनकी सैलरी होती थी। हमारे दादाजी बताते हैं कि जब फौज में थे तो उनको 1940 में 10 रुपये सैलरी थी उसकी। तो फिर 1960 आ गया, उसके बाद ये सैलरी 100 रुपये हुई। मतलब 20 साल के स्पैन में सैलरी 10 गुना बढ़ रही है। ये 20 साल समय पीरियड जो है 20 साल, और सैलरी जो इंक्रीज हुई है दस, दस गुना हो गई है। तो फिर यही 20 साल के बाद 1980 आ गया। 1980 के बाद ये सैलरी जो 100 से बढ़कर 10 गुना बढ़कर 1000 हुई। फिर ये 2000 आ गया। 2000 सन 2000 में यही सैलरी 10,000 हुई। और अब 2020 चल रहा है, दो साल 2020 भी निकल गया, 2 साल हो गए, ये सैलरी 1 लाख रुपये बनती है।
क्या हम एक लाख रुपया कमाने के काबिल हैं? जॉब में हम यदि जॉब मिल गई, क्या हमें एक लाख रुपया मिल जाएगा? यदि आपको एक लाख रुपया मिल भी गया तो आप उतने पैसे कमाओगे जो 1940 में दस रुपये कमाता था। तो इसका मतलब ये है कि 1940 में दस रुपये कमाने वाला बंदा, हम अमीर आदमी तो नहीं कह सकते उसको कि वो अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी रहा हो, अपनी मर्ज़ी का घर हो उसके पास, अपनी मर्ज़ी की कार रखी हो, अपनी मर्ज़ी के हिसाब से उसके बच्चे पढ़ रहे हो जिस स्कूल में वो चाहता है। ये एक लाख जो 1940 में नहीं कर सका तो 2020 में भी नहीं। अब आप बैंक वालों के साथ एलआईसी, बिजली बोर्ड, वहाँ निकलो, वहाँ जो सैलरी है तकरीबन तकरीबन उनकी एक लाख के आसपास है, सत्तर हज़ार, पचहत्तर हज़ार के आसपास है। तो क्या वो लोग अपनी मर्ज़ी के घर में रह रही हैं? क्या उन लोगों ने अपनी मर्ज़ी की कार रखी हुई है? क्या उन लोगों के बच्चे वहाँ पढ़ते हैं जहाँ वो पढ़ाना चाहते हैं? क्या वो फॉरेन टूर कर सके हैं? क्या वो फाइव स्टार होटलों में जा सके हैं? यदि नहीं तो फिर लाइफ सेट कैसे हो सकती है? फिर तो लाइफ ऑफ कंप्रोमाइज़ को हो, लाइफ सेट नहीं होगी, लाइफ ऑफ कंप्रोमाइज़ हो जाएगी आपकी यदि आप यहाँ भी पहुँच जाओ। पहली बात तो यहाँ पहुँचना ही मुश्किल, ना नौ मण तेल हो ना राधा नाचे। तो पहले तो 2020 में एक लाख के आसपास पहुँचना ही मुश्किल, यदि पहुँच भी गए ये भी सिर्फ गुजारे के पैसे हैं, इसमें आप ऐश नहीं कर सकते। फिर ये रॉबर्ट टी कियोसाकी अपनी किताब रिच डैड पुअर डैड के पहले चैप्टर में कह रहा है, क्या कह रहा है? जॉब क्या है? Job is a short term solution to a long term problem. Job एक मतलब कुछ देर के लिए, मतलब जो बंदे जॉब कर रहे हैं, मैंने जॉब की है और हमारे पास तकरीबन तकरीबन पाँच या छः तारीख तक सारे पैसे ख़त्म हो जाते थे। तो जॉब जो है मतलब थोड़े दिनों के लिए हमारे पास पैसे होते हैं, उसके बाद फिर पैसे ख़त्म। फिर वो अपनी किताब में रिच, वही रिच डैड पुअर डैड में ही कहता है कि जो एवरेज लोग हैं, जो पुअर मेंटेलिटी के लोग हैं, दे वर्क फॉर मनी। तो जॉब में क्या है? जॉब भी तो वर्क फॉर मनी है ना। हम लोगों के लिए काम कर रहे हैं, पैसे के लिए काम कर रहे हैं। जब तक पैसा हमारे लिए काम नहीं करता तब तक हम ज़िंदगी में सेट नहीं हो सकते। चाहे ये बात मेरी आपको बड़ी लगे, मतलब प्रैक्टिकली पॉसिबल ना लगे, लेकिन जो आदमियों के लिए पैसे ने काम किया है वही आदमी ज़िंदगी का लुत्फ़ उठा रहे हैं। जिस आदमी ने घर बना के, शोरूम बना के किराए पे दे दिया, वो उसकी इनकम के साथ जो पैसा आ रहा है उसके पास, उस पैसे से अपनी ज़िंदगी बेटर कर पा रहा है वो। अदरवाइज़ उनकी लाइफ कोई लाइफ नहीं है। जिसके पास जो आदमी अभी बरसातें हो रही हैं, कितनी सर्दी है पंजाब में, अभी जो लोग सर्दी में, इतनी सर्दी में पैसे के लिए काम पे जाते हैं, वो आदमी कभी भी ग्रो नहीं कर सकते, वो हमेशा हैंड टू माउथ रहते हैं। दूसरी बात यह है, जॉब जो की जाती है दूसरे लोगों के लिए की जाती है।
जब हम दूसरे लोगों के लिए काम करते हैं तो वो दूसरे लोग तो अमीर हो सकते हैं, तो हम नहीं हो सकते, क्योंकि हमारे में वो जज्बा, जुनून वगैरह वो कम रहता है। सो दोस्तों, सिंपल बात यही थी कि मेरे को कल ये मैंने वीडियो सुनी, वीडियो सुनने के बाद मेरे को लगा कि यार ये बात आम जो हमारे अनएम्प्लॉयड ग्रेजुएट्स हैं, अनएम्प्लॉयड बच्चे हैं, वो लोग यही सोचते हैं कि हमारी लाइफ सेट हो जाएगी। मैं चाहता हूं कि उनकी जो लाइफ है वो सेट किस तरीके से होगी उसके बारे में बात करूं। वो अपने सोचने की दिशा चेंज करें। जिस दिन आपने अपने सोचने की दिशा चेंज कर दी, उसी दिन आपकी दशा भी चेंज हो जाएगी। दोस्तों, उम्मीद है ये टॉपिक आपको पसंद आएगा। टॉपिक पसंद आता है वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, इस पर बात भी कर लेना और चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो। कोई आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में। मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। Thank you very much. आपका दोस्त, आपका सहयोगी Rajwant Singh mohali.